हेलो एवरीवन, मैं हूँ प्रीतिशा और मेरे चैनल पीजी कुजीन सेवन में आपका बहुत स्वागत है। तो चलिए आज की इंटरेस्टिंग रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। ये है आलू की एक बहुत ही यूनिक और लाजवाब रेसिपी जो खाने में बहुत ही टेस्टी होती है, आलू मटर मलाई। सबसे पहले हम हम एक कढ़ाई में तीन स्पून ऑयल लेंगे। तीन आलूओं को हम मोटा मोटा चॉप करके उनको फ्राई कर लेंगे। आलू को हम गोल्डन ब्राउन होने तक रोस्ट कर लेंगे। ग्रेवी बनाने के लिए हम दो टमाटर, एक हरी मिर्च और थोड़ा सा अदरक लेकर एक टमाटर प्यूरी तैयार कर लेंगे। आलू हमारे अच्छे से रोस्ट हो गए हैं। पैन में अब हम दो चम्मच घी लेंगे और जीरा ऐड कर देंगे। जीरा क्रैकल होने के बाद हम इसमें हल्दी ऐड कर देंगे। अब हम एक चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे और अब इसमें हम एक चम्मच कसूरी मेथी ऐड करेंगे। एक बार अच्छे से सब चीज़ों को सौटे कर लेंगे। अब हम टमाटो प्यूरी ऐड कर देंगे। मिक्स करने के बाद यहाँ पर हम ऐड करेंगे एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। अब यहाँ ऐड करेंगे हम वन फोर्थ स्पून गरम मसाला। नमक हम अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालेंगे। अब हम ग्रेवी को तब तक पकाएँगे जब तक कि घी अच्छे से रिलीज़ ना हो जाए।
घी अच्छे से रिलीज़ हो गया है और ग्रेवी का बहुत ही प्यारा सा कलर आ गया है। यहाँ पर हम एक कटोरी मटर ऐड कर देंगे जो कच्चे हैं। अब हम मटर को पाँच मिनट ढककर अच्छे से पका लेंगे। पाँच मिनट बाद मटर अच्छे से गल गए हैं तो हम यहाँ पर तीन चम्मच फ्रेश क्रीम ऐड करेंगे। तो अब हम लास्ट में अपने फ्राइड आलू को ऐड कर देंगे और साथ में ही पानी भी ऐड कर देंगे। तो अब हम सब्ज़ी को ढककर पाँच मिनट के लिए और पका लेंगे। तो ये हमारी एक यूनिक सी और बहुत ही डिलीशियस यमी आलू मटर मलाई बनकर तैयार है। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, आपको ये बहुत पसंद आएगी।